Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग डिस्कस करेंगे जीएस के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न ये है कि मौलिक अधिकार तथा राष्ट्रीय आर्थिक नीति पर प्रस्ताव पारित किया गया था किसके द्वारा? तो आपको बताना है कि मौलिक अधिकार मतलब फंडामेंटल राइट्स और नेशनल इकोनॉमिक पॉलिसी पर प्रस्ताव कौन लेकर आया था। ये थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और एक चीज़ और याद रखना है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्म दिवस को हम राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में भी मनाते हैं। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री भी थे। अब हम बात करते हैं दूसरे प्रश्न के बारे में। भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई या भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो गुप्त शासक में जो समुद्रगुप्त था उसको भारत के नेपोलियन से संबोधित करते हैं, या ये कहा जाए भारतीय नेपोलियन की उपाधि जो है समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ठीक है। चीनी यात्री फायान, जो चीनी यात्री फायान है किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? यह प्रश्न भी अक्सर पूछा जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में, उसके टाइम पीरियड में जो चीनी यात्री है फायान आता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि ह्वेनसांग किसके टाइम पीरियड में आता है, तो ह्वेनसांग आता है हर्षवर्धन के टाइम में। जो वर्धन डायनेस्टी का जो प्रसिद्ध शासक है हर्षवर्धन, उनके शासन, उनके शासनकाल में हर्ष जो है वो ह्वेनसांग आता है और फायान आता है चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पीरियड में। अगला प्रश्न, किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? ठीक है, तो ये जो मेटल है ये मेटल है सोडियम। सोडियम को आप जो है चाकू से आसानी से काट सकते हैं। और सोडियम की एक और खासियत है कि सोडियम को जो है वो केरोसिन ऑयल में जो है वो भिगो के रखा जाता है। अगर आप इसको ओपन एयर में रखेंगे तो ये जल उठता है। इस वजह से सोडियम जो मेटल है उसको केरोसिन ऑयल में डुबो के रखा जाता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि किस धातु को चाकू से आसानी से आप काट सकते हैं, तो ये है सोडियम, और सोडियम का संकेत होता है Na। अच्छा ये बताइए, जब सोडियम जो है एस से स्टार्ट होता है, S O D I U M है, ठीक, तो इसका संकेत जो है Na क्यों? देखिए मूलतः ये है नेट्रियम। क्या है? नेट्रियम, ठीक है। तो नेट्रियम में जो Na है, ठीक, वो ले लिया गया है संकेत के रूप में। तो सोडियम क्या है? नेट्रियम, इस वजह से इसका संकेत जो है Na रखा गया है। और इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? एटॉमिक नंबर, तो इसका जो एटॉमिक नंबर है वो है 11, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं इसरो, इसरो, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसकी स्थापना हुई थी 1969 में, ऑप्शन नंबर सी।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस जगह पर है? ठीक है, तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान का जो मुख्यालय है वो है बेंगलोर में। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है वो सही उत्तर है। अब हम बात करते हैं अगला प्रश्न, विश्व का सबसे लंबा पौधा कौन सा है? ठीक है, तो विश्व का सबसे लंबा पौधा है यूकेलिप्टस। जो यूकेलिप्टस का जो प्लांट है वो सबसे लंबा लॉन्गेस्ट प्लांट में आता है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है नेशनल हाईवे के बारे में, तो नेशनल हाईवे नंबर 44 जो है वो भारत का सबसे लंबा जो है वो नेशनल हाईवे है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी जो है वो सही उत्तर है। भारत के उत्तरी विशाल मैदानों में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो यहाँ पे आपको मिलेगी जलोढ़ मिट्टी। ठीक, तो नदियों के द्वारा जो बनाई गई मिट्टी होती है वो जलोढ़ मिट्टी मिट्टी कहते हैं। इसको इंग्लिश में एलुवियल सॉइल बोलते हैं। ठीक है, और अगर पूरे भारतवर्ष की बात किया जाए कि पूरे भारतवर्ष में किस मिट्टी की सबसे ज़्यादा अधिकता है, लाल है, काली है, लेटराइट या जलोढ़, तो सबसे ज़्यादा मात्रा में जलोढ़ मृदा पाई जाती है भारत में। निम्नलिखित में से किस रूसी यात्री ने सर्वप्रथम अंतरिक्ष में कदम रखा था? तो ये क्वेश्चन भी अक्सर पूछा जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है option number C, Yuri Gagarin नहीं है, यूरी गागरिन है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। रूसी यात्री यूरी गागरिन जो हैं वो सबसे पहले अंतरिक्ष में कदम रखने वाले व्यक्ति हैं। भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना किस वर्ष की गई थी? तो यह ईयर था 1956। तो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट भी कब का है? 1956 का है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों के पुनर्संरचना या पुनर्गठन या रीऑर्गेनाइजेशन किस वर्ष की गई थी, तो 1956। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न ये है कि भारत में न्यायपालिका किस प्रकार की है? स्वतंत्र है कि संसद के अधीन है कि राष्ट्रपति के अधीन है कि प्रधानमंत्री के अधीन है? तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है स्वतंत्र। भारत में जो न्यायपालिका है वह एक स्वतंत्र निकाय है, ठीक है, वो इंडिपेंडेंट बॉडी है। तो ऑप्शन नंबर इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, पीर पंजाल श्रेणी कहाँ स्थित है? तो पीर पंजाल श्रेणी आपको मिलेगी जम्मू एंड कश्मीर में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। कथकली नृत्य, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो कथकली डांस है वो किस राज्य से संबंधित है? तो कथकली जो है वो केरल राज्य का नृत्य है, ऑप्शन नंबर सी। झारखंड में सिंदरी, झारखंड में सिंदरी जगह है, ठीक है, वह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सिंदरी जो है वो रासायनिक उर्वरक के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे जो है केमिकल फर्टिलाइजर का प्रोडक्शन किया जाता है। भारत में सबसे लंबी राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो किस देश के साथ लगती है? तो यहाँ सही उत्तर है बांग्लादेश। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि बांग्लादेश के साथ भारत की जो सीमा लगती है वो कितने किलोमीटर की लगती है, ठीक है।
अगला प्रश्न यह है कि गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के, ध्यान दीजिए, किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए थे? जी हाँ, इसका सही उत्तर है सोना, गोल्ड। और गुप्त काल को जो है वो भारत के इतिहास में स्वर्णिम युग या गोल्डन एरा भी बोला जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रायद्वीपी, जो प्रायद्वीपी भारत है, पेनिनसुलर इंडिया है, की सबसे लंबी नदी पूछी जा रही है? तो अगर आपसे पूछा जाए कि पेनिनसुलर इंडिया की सबसे लंबी नदी क्या है, तो वो है गोदावरी रिवर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। लेकिन अगर आपसे यहीं पे पूछा जाए कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वहां पे उत्तर होगा गंगा। और गंगा की लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी नदी। राष्ट्रीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर डे की बात की जा रही है, ठीक। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये है 25 जनवरी। 25 जनवरी को जो है हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। किस मुगल शासक ने दिन ए इलाही, ठीक है, ये भी प्रश्न काफी पूछा जाता है, तो दिन एल, दिन ए इलाही धर्म किस शासक ने चलाया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अकबर। अगला प्रश्न, प्याज में खाद्य भाग मतलब खाने वाला जो पार्ट है वो कौन सा भाग है? तो यह है ऑप्शन नंबर सी, तना। जो स्टेम है वो प्याज का खाने वाला भाग है। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, जिसको हम लोग बोलते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो ये है एक्ट 1972 का। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है वो 1972 का है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि टाइगर प्रोजेक्ट कब का है, तो जी हाँ, टाइगर प्रोजेक्ट जो है बस उसके एक साल के बाद का है, 1973। तो टाइगर प्रोजेक्ट 1973। अच्छा, वर्ल्ड टाइगर डे मतलब विश्व बाघ दिवस कब मनाते हैं? अभी 29 जुलाई को मनाते हैं इसको, ठीक है। तो 29 जुलाई को जो है हर साल विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है, इसको भी याद रखिए। और टाइगर प्रोजेक्ट कब से स्टार्ट है? 1973 से। और यहाँ पे प्रश्न जो पूछा जा रहा है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट किस वर्ष लागू हुआ, तो ये है 1972। पवन की गति को मापने वाला उपकरण है, तो पवन की गति को मापने वाला उपकरण है एनीमोमीटर, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ स्थापित हुआ? तो भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र जो है agriculture science, agro science centre जो है वो पुदुचेरी या पौंडीचेरी, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है।
Indira Gandhi centre for atomic research, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो Indira Gandhi centre for atomic research किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।